दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे story the book that saved the earth. मैं आपको बता दूं, ये कहानी थोड़ी लंबी है, लेकिन मैंने इस कहानी को स्क्रिप्ट बनाकर थोड़ा छोटा किया है, क्योंकि दोस्तों अगर मैं इस कहानी को यहाँ पर पूरा बताऊँ तो वीडियो बहुत ही बड़ा हो जाएगा और आपको वीडियो में मज़ा भी नहीं आएगा। तो दोस्तों इसलिए मैंने इस कहानी को छोटा किया है। आप सिंपली इस कहानी को सुनने के बाद एक बार अपना बुक का रिवीजन कर लेना। तो चलिए अब कहानी को शुरू करते हैं। तो कहानी की शुरुआत होती है ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में, जो कि दोस्तों फ्यूचर में है। तो ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में एक हिस्टोरियन, आप सबको पता होगा हिस्टोरियन मतलब जो हिस्ट्री के बारे में जानता है। तो एक हिस्टोरियन अभी एक म्यूज़ियम में बैठा है और वो लोगों को, यानी कि उस म्यूज़ियम में जितने भी ऑडियंस है, उन्हें कह रहा है ट्वेंटी सेंचुरी के बारे में। मैं फिर से आपको बता दूं कि ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी की कहानी है, जहां पर एक म्यूज़ियम में एक हिस्टोरियन लोगों को बता रहा है ट्वेंटी सेंचुरी के बारे में। तो ये हिस्टोरियन बताता है कि ट्वेंटी सेंचुरी में मार्शियंस, अब बात यहाँ पर यह आता है मार्शियंस क्या होता है। तो दोस्तों मार्शियंस उन्हें कहते हैं जो मार्स में रहते थे। तो यहाँ कहा गया है कि ट्वेंटी सेंचुरी में मार्शियंस अटैक करने वाले थे अर्थ में। ये बात कौन कहता है दोस्तों? ये बात हिस्टोरियन कह रहा है म्यूज़ियम में अपने ऑडियंस से। अब ये हिस्टोरियन अपने सभी ऑडियंस से कहता है कि तुम सब हिस्टोरिस्कोप में देखो। दोस्तों हिस्टोरिस्कोप कहते हैं एक डिवाइस को जो हमें हिस्ट्री के बारे में बताता है। सो अब कहानी में दो कैरेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं, उसमें से पहले का नाम है थिंक टैंक। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि इसका जो ब्रेन है, यानी कि इसका जो दिमाग है, वो बलून के तरह है और इसे हम मास्टर भी कहते हैं। और ये किंग है। कहाँ का किंग है दोस्तों? ये मार्स का किंग है और इसका एक असिस्टेंट है जिसका नाम है नूडल। तो ये दोनों अभी प्लानिंग कर रहे हैं अर्थ में अटैक करने की। तो अब ये जो थिंक टैंक है ये अपने क्रू को, क्रू कहते हैं दोस्तों ग्रुप ऑफ पीपल जो एक चीज़ के लिए काम करते हैं। तो ये थिंक टैंक अपने क्रू को भेजता है अर्थ में ताकि वो जाके जांच पड़ताल कर सके अर्थ के बारे में, यानी कि अर्थ में क्या-क्या होता है वो सब जांच पड़ताल कर सके। तो अब ये जो क्रू है ये अर्थ में पहुंच जाती है और ये पहुंचती है एक लाइब्रेरी में। तो यहाँ लाइब्रेरी में आकर ये क्रू बहुत सारे बुक्स को देखती है। तो इन क्रू को नहीं पता कि ये बुक्स क्या होता है। तो ये अपने मालिक यानी कि थिंक टैंक को कांटेक्ट करते हैं, मतलब कि उससे कंसल्ट करते हैं और उससे बात करते हैं। क्रू अपने मालिक थिंक टैंक से पूछते हैं कि ये क्या है। तो थिंक टैंक इन्हें बताता है ये सैंडविच है, इसे लोग खाते हैं। तो जैसे ही क्रू इस बात को सुनते हैं वो इस बुक को खाने लगते हैं और जब ये बुक्स को खा लेते हैं तो इन्हें बुक्स खाने के बाद कुछ भी टेस्ट नहीं आता, यानी कि वो टेस्टलेस रहता है। तो अब ये जो नूडल है ये कहता है अरे ये खाने की चीज़ थोड़ी ना है, ये तो कम्युनिकेशन डिवाइस है, इसे पढ़ा जाता है। तो अब ये जो थिंक टैंक है ये अपने क्रू को कहता है कि अरे इसे तो अपने कानों के पास लगाया जाता है। तो अब जितने भी मेंबर्स हैं क्रू के, ये सभी अपने कानों के पास इस इन सभी बुक्स को लगाते हैं। तो जैसे ही वो बुक्स को अपने कानों के पास लगाते हैं उन्हें कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता। तो अब नूडल कहता है अरे ये तो बुक्स है, इन्हें पढ़ा जाता है, इन्हें रीड किया जाता है। लेकिन दोस्तों बात यहाँ पर यह है, ये जो क्रू के मेंबर्स हैं इन्हें पढ़ाई नहीं आती और ना ही इन्हें इंग्लिश आती है। तो अब जो मार्स प्लैनेट है ये अपने प्लैनेट से केमिकल डिपार्टमेंट भेजते हैं यहाँ लाइब्रेरी में। तो ये जो केमिकल डिपार्टमेंट्स है ये यहाँ पर आकर क्रू को विटामिन्स देते हैं। तो जैसे ही ये क्रू के मेंबर्स विटामिन्स को लेते हैं तो अब ये इन बुक्स को पढ़ पा रहे हैं। तो दोस्तों तो इस बुक्स में राइम्स लिखा हुआ है, यानी कि पोएम्स लिखा हुआ है। तो क्रू के मेंबर्स इन बुक्स में देखते हैं कि यहाँ पर फिगर बना हुआ है एक्स का, यानी कि अंडों का फिगर इस बुक में बना हुआ है। तो अब क्रू के मेंबर्स अपने बॉस थिंक टैंक को कहते हैं कि अर्थ के लोगों को पहले से ही पता है कि हम अर्थ में अटैक करेंगे। तो जैसे ही ये बात सुनता है थिंक टैंक, वो अपने क्रू को वापस बुला लेता है मार्स। और मार्स में आने के बाद क्रू के जितने भी मेंबर्स हैं वो दूर भाग जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे हमें पता चला कि कैसे एक बुक के स्टोरी ने अर्थ को बचाया। तो इसीलिए इस स्टोरी का नाम है TheBookThatSavedTheEarth। तो यहीं पर ये कहानी एंड होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ।